हेलो फ्रेंट्स, वाल्गम बैक टू मैं चैनल आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ कि नर्सरी से कैसे प्लांट्स को आपको बाय करना है और कौन से प्लांट हेल्दी रहते हैं और घर आने के बाद क्यों वो जो प्लांट रहते हैं वो जाधा दिन सर्वाइब नहीं कर पाते हैं तो इन सारे complete detail मैं आप सबको आज शेयर करने वाली हूँ तो आप वीडियो के last तक जरूर बनी रहिएगा और तो चलिए फ्रेंड्स आप वीडियो को फिर जल्दी से start करते हैं तो जैसे की फ्रेंड्स आप देख सकते हैं यहां पर मैंने तीन रोस के प्लांट्स लेकर आए हैं और जो की बहुत ही रिजनेबल कॉंस्ट में मुझे यह मिले हैं नरसरी में और बहुत सारे color options थे लेकिन मेरे पास maximum जो प्लांट है रोस के वो mix color में ज्यादा है और जो normal colors हो तो मैंने इस पार white yellow और red color का जो प्लांट है उसे लिया है तो जैसे की बहुत लोगों के साथ ऐसा होता है कि नरसरी से प्लांट तो बहुत healthy सा लेते हैं लेकिन घर जाने के बाद में वो उससे हम survive नहीं कर पाते हैं वो बिल्कुल भी लैगी से हो जाते हैं उसके कुछ दि लोगों के साथ होता है और मेरे साथ भी यह बहुत बार हुआ है तो उसका reason यह है friends की नरसरी में बहुत अच्छे से वहां रखाया रहता है एक साथ सारे plants के साथ में रहते हैं green net में रहते हैं तो उनको कोई भी problem नहीं होता है और घर लानते हैं तो हम उसे जैसे यह polythens है तो यह polythens को हम अगर पूरा disrupt कर देते हैं और उसके root ball को disrupt कर देते हैं तो जो हमारा plant है वो बहुत लैगी सा हो जाता है खराब होने लग जाता है क्योंकि उसे घर लाने के बाद एक new temperature मिलता है new place मिलता है तो जिसके बाद से uncomfortable होने से उसके जो plant है उसके जो survive होने की chances है वो सारे खराब हो जाते हैं धीरे धीरे डल होने लग जाते हैं और जो plant है इसलिए जादा दिन तक हमारे garden में नहीं टिक पाते हैं और उसमें उस तरीके से flowering भी नहीं बनते हैं तो आपको mainly क्या करना है अगर आप इसे reporting करना चाहते हैं तो reporting करने के लिए जो आप इसके polythens हो करने के बाद मैंने इसे क्या किया है अपने garden में ही छोड़ दिया है सारे plants के बीच में यहां पर यह रहेंगे फिर इन्हें थोड़ा सा आदत हो जाएगा तो उसके बाद मैं दो से तीन दिनों के बाद मैं इसे ट्रांसफर करूँगी क्योंकि ठंडिया है ठंडी के साथ मे धूब का भी तेज बहुत जादा रहता है और इस वक्त पे अगर आप रीपॉटिंग कर देते हैं विद रूट बॉल को डिस्टब करके तो प्लांट का बिल्कुल सर्वाइव करना मुश्किल हो जाता है तो इसलिए आपको इसे दो-तीन दिन तक अपने garden में ही ऐसी छोड कर देना है और उसके बाद में आप इसे पॉलिथिन को बिल्कुल यहां से कट करके और उसके बाद आपको शिफ्ट करना है धीरे से इसको लेकर पैठाल देना है सॉयल में पॉटिंग मिक्स में और उसके बाद उसे सॉयल से कवर कर देना है इससे क्या होगा ना उसकी रू यह सब जो छोड़ी छोड़ी गल्पिया हम कर देते हैं तो जिसके वज़े से हमारे प्लान जो है वो डैमेज हो जाते हैं और घर लाने के बाद लैगी होकर सीधे खराब होने लग जाते हैं और उसमें कलियां भी नहीं बनती हैं और कलियां नहीं बनने का कारण यह है फ्रें इसे लिग सब बल्ष बढ़ा अंगर्ट एबादने बने इसे रॉसरे बें किली कर दिए लिए प्रोपस के लिए भी बनान अपर्तन वोस तो यह Wars जो सबढ़ें लने मैं सकते के साथा फ्रवाटारी लने का revenir साथ है? जो आपी सार्टेन हम तो सबव्धाइक करने में लिए जाते हैं. इसम्म सैनुल लिए मुँधा और लिंग साथा कि लिए लेह फ़रगें का coming on to another new plant नूट्राइक का से केयर करके रखें तो पहली बात यह इसे हम अगर रीपॉर्ट भी कर देते हैं तो इसे बिल्कुल च्छाओं में रखना है आपको तूरंट सडनली धूप प्रोवाइट नहीं करना है एटलस्ट दो से तीन दिन अगर आप च्छाओं में रखते हैं तो फिर आपका जो प्ल सर्वाइव करने के चांसिस रहते हैं वो बहुत कम रहते हैं और बहुत जादा उनकी खास केयर करनी पड़ती है इसके वज़े वह सर्वाइव करें तो ऐसे चीज़ों का खास धियान रखना है और कैसा लगा आपको मेरा यह वीडियो और आपको कौन से रोज की कलर्स और के प्लांट जादा पसंद है मुझे कमेंट में जरूर बताइएगा पिर हम बिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक लिए बाइबाइब और एंटे कियर